स्वागत और अभिनंदन। आज इस वीडियो के सौजन्य से आपको कुछ गीता और कृष्ण से जुड़ा हुआ सीक्रेट बताया जाएगा। देखिए, जब मैं कृष्ण पे बात करता हूँ तो मैं महायोगी कृष्ण की बात करता हूँ, मैं रसिया कृष्ण की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर। जैसे कि भागवत के कथावाचक जो व्यापार कर रहे हैं कृष्ण के नाम पर, राम के नाम पर, उनकी भाषा का प्रयोग मैं नहीं करता हूँ, क्योंकि वो बेचारे केवल किताबी ज्ञान रखते हैं और अपने पेट के पालन पोषण के लिए तरह-तरह के मनोरंजनपूर्ण कहानियाँ सुनाते हैं और हिंदू जनता को पथभ्रष्ट करते हैं, भ्रमित करते हैं। और किस तरह से हिंदू जनता के सामने हारमोनियम बजा के, तबला बजा के, ढोलक बजा के, बांसुरी बजा करके कैसे धन निकाला जाए, केवल उनका यही मंतव्य होता है, यही उनका उद्देश्य होता है और इसीलिए हिंदू जनता का बारह बाट हो रहा है। मैं एक चूँकि योगियों का शिष्य हूँ और हमारी जन्म पत्री में भी जो है एक अलग ही योग, एक विद्रोही योग है, समझ रहे हैं ना आप लोग। एक विद्रोही योग है कि परंपरा में, प्रथाओं में जो गलत हो गया है उसको पुनर्स्थापित करना सही रूप में, जो हिंदू धर्म में, जो सनातन धर्म में। और मैं एक बात फिर कहना चाहूँगा, निश्चित रूप से हिंदुओं की बर्बादी में मुसलमानों का हाथ नहीं, हिंदुओं के जो दोगले नेता हैं, चाहे वो बीजेपी के हों, चाहे समाजवादी पार्टी के हों, कांग्रेस के हों, कोई भी हो, इनका बहुत बड़ा हाथ है। ये जो जिन्होंने अपने परिवारों के लिए, देश के लिए नहीं सोचा, प्रदेश के लिए कुछ खास नहीं किया। और बीजेपी का भी एक रहनुमा एक बहुत बड़ा आ गया है, जो केवल बंठन के रहने में ही अपनी पोजीशन समझता है और हिंदू राष्ट्र के लिए, माने सत्ता में होते हुए भी हिंदू राष्ट्र के लिए जनसंख्या नियंत्रण जैसे बिल को ना तो वो ला रहा है और ना कठोरता से कोई बिल ला करके उसको पालन करवाने की क्षमता रखता है, क्योंकि वो भी दोगला हो चुका है, उसको भी मिलच्छों के वोट बैंक चाहिए। समझ रहे हैं ना आप लोग।
जो साला सत्ता में आता है वो म्लेच्छों को अपना दामाद बना लेता है, चाहे वो समाजवादी पार्टी के हों, चाहे बसपा के हों, चाहे कांग्रेस के हों। और हिंदुओं को तो साले चूतिया समझते हैं, ये तो भेड़ बकरी हैं, कहीं भी डंडे से इनको कर देंगे हाँक करके जो है। विद्रोही स्वभाव का आदमी हो, ऐसा लगता है इन साले नेताओं को सामने बैठा के दह जूता दह जूता इनकी खोपड़ी पे मारूं, मुर्गा बना के। लेकिन क्या करें। तो चर्चा इस वीडियो को शेयर जरूर करें, और लोग नहीं करते हैं क्योंकि हिंदू गांडू हो चुका है और गांडू आदमी कुछ नहीं कर सकता है, केवल पिटने के अलावा, कुटने के अलावा, रोने के अलावा, पछताने के अलावा और, और मुसलमानों को दोष देने के अलावा कोई कुछ करता है, कर ही नहीं सकता है हिंदू जो है। और मैं कहता हूँ हिंदुओं की बर्बादी में हिंदुओं का हाथ है, बेचारे मुसलमानों का नहीं। मुसलमान तो केवल एक बहाना बना दिया, बलि का बकरा बना दिया मुसलमानों को। ये साले हिंदू ही खोखले हो चुके हैं, हिंदुओं में कीड़ा लग गया है, जंक लग गया है। और किस चीज़ का? गद्दारी का जंक, बेईमानी का जंक, अय्यासी का, ऐसो आराम का जंक लग गया है। ये हरामी शायद सुधरने वाले मुझे नहीं लगता है ये हरामी सुधर पाएंगे जो है, हिंदुओं के रहनुमा जो बनते हैं। भगवान ही भला करेगा तभी कुछ होगा मुझे लगता है। और भगवान कहाँ से आएगा? भगवान ने भी अपने जीवन की में संघर्ष किया, जिसको तुम भगवान मानते हो ना मंदिरों में बैठा करके, उसने भी जो है संघर्ष किया। और तुम संघर्ष, अपने जिंदगी की समस्या, अपने जीवन का संघर्ष तुम दूसरों के हाथ में सौंपना चाहते हो, ये तुम्हारा उद्धार करेंगे? तुम्हारे लिए जरूरत है एक चाणक्य जैसे कठोर अनुशासित एक मार्गदर्शक की और शुभ चिंतक की, राष्ट्रीय चिंतक की। खैर चलते हैं। महायोगी कृष्ण ने गीता में बार-बार दो तीन शब्दों का प्रयोग अधिकतम किया है। वो किया है अहम माने मैं, मम मेरा और माम मुझको। ये तीन शब्दों का अधिकतम प्रयोग हुआ है गीता के अंदर। अहम माने मैं, माम माने मुझको, मम माने मेरा। मेरा ध्यान करो, मामेकम शरणम व्रज, मेरी शरण को ले लो, माम एकम मुझ एक की ही शरण को लो। Only take refuge, only me take refuge.
केवल मुझ एक की शरण लो। तो वो मुझ एक क्या, अहम माने मैं होता है, वो मैं क्या है? तो इसमें भटकने की जरूरत नहीं है। कृष्ण ये नहीं कह रहे हैं कि मेरी पूजा करो, वो कह रहे हैं मैं की शरण लो, मुझ की शरण लो। वो जो मैं तत्व है, ईश्वर सर्वभूतानां हृदय से अर्जुन तिष्ठति भ्राम्यन सर्वभूतानि यंत्र आरूढ़ानि माया। जो परमात्मा का जो अंश है उसको मैं बोला है, बोलता पुरुष जो है अहम माने मैं, मां माने मुझको, मुझको भजो, मेरा पूजन करो, मैं ही सब में हूं। तो वो एक परमात्मा की तरफ से बोल रहे थे, एक प्रतिनिधि की तरफ से बोल रहे थे। उस समय जब वो गीता का ज्ञान दे रहे थे तो वो यूनिवर्सल कनेक्टेड होकर बोल रहे थे। उनकी चेतना फुलफिल फिलो में थी, परम ऊर्जावान होकर के बोल रहे थे, ब्रह्मांडीय ऊर्जा से जुड़ कर के बोल रहे थे, एक होकर के बोल रहे, उनका एक तादात्म्य हो गया था, अभिन्न होकर के बोल रहे थे उस परमात्मा से। तो वो मैं कौन? परमात्मा। मम मेरा, परमात्मा के ही है सब, मुझको परमात्मा को ही। माने इस शरीर के अंदर जो मैं है, जो कहते हैं मेरा, मुझको, तो कभी कृष्ण कह रहे हैं मामेकम शरणम व्रज, मुझ एक की ही शरण में आ जा। कृष्ण यह नहीं कह रहे कि कृष्ण वो बॉडी वाले कृष्ण माने कि मेरी शरण में आ जा, ये नहीं कहना चाह रहे हैं। वो कहना चाह रहे हैं कि जो शरीर के अंदर जो मैं है, जो चेतना है, जो ऊर्जा है, जो आत्मा है, कुछ भी कहिए, जो सोल है, उसकी शरण में जाओ। अभी तुम किसकी शरण में हो? अभी तुम भय की शरण में हो, प्रलोभन की शरण में हो, क्रोध की शरण में हो, अहंकार की शरण में हो, है ना, क्रोध काम की शरण में हो, प्रतिष्ठा की शरण में हो, राग और द्वेष की शरण में हो। इनसे हट करके अपने मन को शरण कौन ले रहा है? मन। शरण, शरणागत किसको करना है? मन को करना है, बुद्धि को करना है। मामेकम शरणम सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज। सभी धर्मों को छोड़ करके तूने जो जो धारण कर रखा है अपने मन में, सर्वधर्मान परित्यज्य, उन सबको छोड़ करके मामेकम शरणम व्रज, मुझे एक ही शरण में आ।
ठहर जा, है ना, है ना मजेदार सूत्र। तो गीता में अहम का प्रयोग अधिक किया है, माम का किया है, मम का किया है। ये गीता का सार बता रहा हूं तुम लोगों के लिए। अगर जाग सको तो हिंदुओं जाग जाओ। कृष्ण ने कहा है सुधर्मे निर्धर्म श्रेया पर धर्मो भयावह। अपने धर्म की ओर लौटिए, सभी धर्मों को त्याग दो। तो कृष्ण ने यह नहीं कहा सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज। सभी धर्म, कौन से धर्म? उस समय इस्लाम धर्म को छोड़ दो, जैन धर्म को छोड़ दो, बौद्ध धर्म को छोड़ दो, पारसी धर्म को छोड़ दो, सिख धर्म को छोड़ दो, ईसाई धर्म को छोड़ दो, ये धर्म तो थे ही नहीं। वो मनोधर्म की बात कर रहे हैं, जिसको जिन जिन चीजों को मन में, मन ने धारण कर रखा है, मन में तुमने घुसा लिया है, उन सबको त्याग दो। अबंडोनिंग every all religions which are upheld through your mind, abandon it. Having abandoned all the functioning, all the duties, all the so-called religion which are upheld by your mind, only take refuge unto me. After that you will dwell, you will dwell in me. इसके बाद तू मुझ में ही निवास करेगा। सभी धर्मों, मानसिक बौद्धिक धर्मों को जो अंतःकरण है, अंतःकरण के जो गुण धर्म है, उनको त्यागने की बात कही। माने एक भावातीत अवस्था, एक कामातीत अवस्था, उसके बारे में कहा है। Thank you so much. अगर वीडियो अच्छी लगे तो जरूर शेयर करना। बाकी तो हम समझ चुके हैं कि पिचासी परसेंट हिंदू क्या है, फ्री की चीजें खाने वाला है। वो दिल्ली में बैठा हुआ केजरीवाल भी जो है फ्री में लाइट बांटता है, पानी बांटता है, तो हराम के ले रहा है हिंदू। हिंदू को फ्री में दे दो, उसकी बहन बेटी के साथ में तुम कुछ भी करो, कुछ भी कहने सुनने वाला नहीं। इतना महालालची हो चुका है। ये नेता फ्री का झुंझुना लाते हैं और हिंदुओं को फिर पांच साल तक खून के आंसू रुलाते हैं।
बड़ा बड़ा आवेश आता है राष्ट्र हित में, ये साले नेताएं आ जाएं तो उन पर धै जूता धै जूता बजाइए जो है। अपने आप का बदलाव करो और विद्रोह करो, क्रांति करो, समाज में जागरूकता पैदा करो, चर्चा करो आपस में। ये जो हिंदुओं को जो वोट बैंक का बकरा बना रखा है और जो सुविधाएं हैं वो दूसरे लोगों को बांटी जाती हैं। इस साले बोलते हैं सबका विकास और सबका सत्यानाश है। ओम शांति ओम क्रांति।